Hello friends, welcome to my channel L T S English. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे rabindranath tagore की पोएम leave this chanting की। पोएम की बात करने से पहले हम पोइट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। rabindranath tagore का जन्म सेवन्थ मई अठारह सौ इकसठ में हुआ था और उनकी डेथ सेवन अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस में। टैगोर एक poet, novelist, dramatist, essayist, story writer, composer, philosopher और सोशल रिफॉर्मर भी थे। rabindranath tagore को the bard of Bengal और गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता था। इनको नाइनटीन थर्टीन में नोबेल प्राइज़ लिटरेचर का अवार्ड भी दिया गया था। rabindranath tagore की इस पोएम का नाम है leave this chanting. Chanting का मतलब होता है जाप करना। ये पोएम उनकी कलेक्शन gitanjali में नाइनटीन टेन में पब्लिश्ड की गई थी। इस पोएम को song no. 11 के नाम से भी जाना जाता है। इस पोएम में टैगोर बताते हैं कि किस तरह के लोग हैं जो chanting करते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, ये सोचकर कि भगवान उन्हें मिल जाएंगे। लेकिन ये सच है कि मंदिर में chanting करने से भगवान हमें नहीं मिलते, जबकि भगवान उनके साथ हैं जो मेहनत करते हैं, पूरी लगन से और पूरी ईमानदारी से अपना काम करते हैं। ऐसे लोगों के साथ भगवान रहते हैं। अब हम पोएम की तरफ चलते हैं। हमारी पोएम यहाँ से शुरू होती है। Leave this chanting and singing and telling of beads. Leave this chanting, ये जाप करना छोड़ो। And singing and telling of beads. Beads का मतलब माला हाथों में घुमाना छोड़ो, गाना छोड़ो, भगवान के लिए जाप करना छोड़ो। Whom dost thou worship, तुम किसकी पूजा कर रहे हो? यहाँ पर पोइट सवाल पूछ रहे हैं, तुम किसकी पूजा कर रहे हो? In this lonely dark corner of a temple, एक मंदिर के अंधेरे कोने में बैठकर तुम किसकी पूजा कर रहे हो? विथ डोर्स ऑल शट, दरवाजे भी बंद हैं, दरवाजे भी बंद कर रखे हैं, क्यों? Open thine eyes and see thy God is not before thee. अपनी आँखें खोलो और देखो तुम्हारा भगवान तुम्हारे सामने नहीं है। यहाँ पर पोइट ने मेटाफर यूज़ किया है। He is there where the tiller is tilling the hard ground and where the path maker is breaking stone. He is there, वो वहाँ पर है। Where the tiller is tilling the hard ground, एक बंजर ज़मीन को खोदने वाला खोद रहा है, वहाँ पर है भगवान। And where the path maker is breaking stones, जहाँ पर रास्ता बनाने वाले पत्थर तोड़ रहे हैं, वहाँ पर है भगवान। यहाँ पर भी पोइट ने मेटाफर यूज़ किया है। He is with them, वो उन लोगों के साथ है। In sun and in shower, sun का मतलब यहाँ पर कड़ी दोपहर से है और शावर का मतलब बारिश से है।
कड़ी दोपहर में भी और बारिश में भी भगवान उन लोगों के साथ है। And his garment is covered with dust. और भगवान के जो अच्छे कपड़े हैं वो धूल मिट्टी से कवर हो चुके हैं। यहाँ पर टैगोर एक एडवाइस दे रहे हैं उन लोगों को जो टेम्पल में बैठ के जाप करते हैं, उन लोगों को पोइट यहाँ पर एक एडवाइस दे रहे हैं। इस लाइन में पर्सनिफिकेशन यूज़ हुआ है। Put off thy holy mantle and even like him come down on the dusty soil. Put off thy holy mantle, अपने ये कर्म कांड करने वाले पूजा के सामान को दूर हटाओ। And even like him come down on the dusty soil, भगवान की तरह नीचे आओ, तुम भी नीचे आओ इस गंदगी ज़मीन में जहाँ पर धूल मिट्टी है। मंदिर में तुम बैठे हो वहाँ भगवान नहीं मिलेगा, इस मिट्टी में आओ वहाँ तुमको भगवान मिलेगा। यहाँ पर सिंबलिज्म यूज़ हुआ है। डिलीवरेंस, डिलीवरेंस का मतलब मुक्ति या छुटकारा। Where is the deliverance to be found, ये मुक्ति कहाँ मिलेगी? आगे पोइट मुक्ति का रास्ता बताते हैं। Our master himself and joyfully taken upon him the bonds of creation. हमारे भगवान ने खुद से जो कुछ भी बनाया है उसकी सारी जिम्मेदारी खुशी से हमारे भगवान ने अपने सर ले ली है, तो तुम क्यों इस जिम्मेदारी से भाग रहे हो? He is bound with us all forever. भगवान हमसे जुड़ा हुआ है, हमेशा जुड़ा हुआ है। Come out of thy meditation, अपने ध्यान से बाहर आओ। And leave aside thy flowers and incense, इत्रों को छोड़कर बाहर आओ, अपने फ्लावर्स को छोड़कर बाहर आओ। What harm is there if thy clothes become tattered and stained. तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा, तुम नीचे आकर मिट्टी में काम कर लो, कपड़े फट जाएंगे या कपड़े पर दाग लग जाएंगे, क्या फ़र्क पड़ जाएगा इससे। मीट हिम, भगवान से मिलो आकर। And stand by him in toil, उनके साथ खड़े रहो, इस परिश्रम में उनके साथ खड़े रहो। And in sweat of thy brow, जब तुम्हारे सर पर, माथे पर, आईब्रो पर पसीना आएगा तब तुम्हें पता चलेगा, तभी तुम्हें भगवान मिलेंगे, तभी तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, तभी तुम्हें मुक्ति मिलेगी। यहाँ पर पोएम ख़त्म होती है और बहुत ही सिंपल पोएम है पर बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज देती है। पोइट इस पोएम के ज़रिए लोगों को ये बताना चाहते हैं कि सिर्फ पूजा करने से, ध्यान लगाने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, भगवान उन्हें नहीं मिलेंगे। आप मेहनत करेंगे तो भगवान आपको मिलेंगे और आपकी सारी प्रॉब्लम्स भी ख़त्म हो जाएगी। I hope friends आपको पोएम समझ आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें।